दोस्तों MPHC यानी कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में आ गई हैं वैकेंसियां। इस वीडियो में मैं सारी जानकारी देने जा रहा हूं कि आपको किस तरीके से फॉर्म भरना है, कौन इसके लिए एलिजिबल है, फीस इसकी कितनी लगनी है, सिलेबस इसका क्या होगा और भी जितनी अन्य जानकारियां हैं सब मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो यहाँ पर M P H C dot G O V dot in की वेबसाइट खुली हुई है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर वो लिंक है, आप डायरेक्ट जा करके उस लिंक से इस वेबसाइट पर पहुंच सकते हैं। नहीं तो आप डायरेक्ट गूगल पर जाकर के high court of Madhya Pradesh type करेंगे तो भी इस वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। इसी में आपको करियर के सेक्शन पर ये सारी जानकारी मिलेगी। देखिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट का सेक्शन मैंने खोल दिया है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर भरने हैं। 25 जून से इसके फॉर्म ऑनलाइन आ जाएंगे, जो मैं जानकारी आपको देने जा रहा हूं। एडवर्टीजमेंट अभी अभी आउट हो गया है, नोटिफिकेशन आउट हो गया। Advertisement for the post of district legal aid officer, entry level class two examination, बहुत ही अच्छी पोस्ट है। इसका मैंने पूरा एडवर्टीजमेंट यहां पर खोल रखा है। मध्य प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जबलपुर। इसका आवेदन प्रारंभ की तिथि 25 जून से स्टार्ट हो जाएगा। फॉर्म कैसे भरना है मैं आपको बता दूंगा। आवेदन करने की अंतिम तिथि 24 जुलाई है, यानी कि एक महीने के अंदर आपको आवेदन कर लेना है। परीक्षा की तिथि अभी घोषित नहीं करी गई है, बाद में घोषित करी जाएगी। आरक्षित, अनारक्षित, अनुसूचित सभी के पद हैं यहाँ पर, सभी लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। जो अभ्यर्थी मध्य प्रदेश के स्थायी निवासी नहीं है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, हालांकि उन्हें यहाँ पर रिजर्वेशन प्राप्त नहीं होगा। अब यहाँ पर आवेदन शुल्क मैं बता दूं कि जो भी लोग एज अनरिजर्व कैंडिडेट की तरह अप्लाई करेंगे दो सौ रुपये परीक्षा शुल्क आपको लगेगा और सेवा प्रदाता पोर्टल को सात सौ बाईस रुपये, यानी कि टोटल आपका नौ सौ बाईस रुपये अनारक्षित वालों को पे करना है और आरक्षित सात सौ बाईस रुपये पे करना है। ये आपकी एप्लीकेशन फीस है। उसके बाद में आपको ऑनलाइन प्रपत्र भरते समय कुछ जानकारियां ध्यान रखनी है जो आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगी। सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के लिंक में दे दूंगा। अब यहां पर आवेदन मध्य प्रदेश की उच्च न्यायालय की वेबसाइट पर जाकर के करना है, जो मैंने वेबसाइट आपको बताया। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है, जो यहां पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का टैब था यहीं पर जाकर के आपको अप्लाई कर लेना है। अप्लाई का टैब यहीं पर है। देखिए यहाँ पर मॉक टेस्ट के लिए भी यहाँ पर दिया हुआ है ऑप्शन, मॉक टेस्ट दे सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट एड लेवल का देखिए एडवर्टीजमेंट आ गया, रजिस्ट्रेशन भी आ गया, लेकिन इसका अभी लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ। इसको आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो क्लिक नहीं होगा। 25 जून से ये यहाँ पर ये अप्लाई होने शुरू हो जाएंगे। अब उसके बाद में एडमिट कार्ड और फॉर्म्स आपको वहां से जाकर के डाउनलोड करने पड़ेंगे। कुछ समय के बाद में यहाँ पर एडमिट कार्ड आ जाएगा, आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डाल करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की मैं बात कर लूँ तो आप इंडियन सिटीजन होने चाहिए और उसके बाद ही आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ इंडियन सिटीजन यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अब उसके बाद में देखिए कोई भी व्यक्ति इस पर, पर पात्र कब नहीं होगा ये मैं बता देता हूँ। मध्य प्रदेश जिला विधिक सहायता अधिकारी भर्ती नियम 2007 के अनुसार कुछ ऐसी कंडीशन है जिसमें आप यहाँ पर अभ्यर्थन के लिए अप्लाई नहीं होंगे। जिसने विवाह के लिए न्यूनतम आयु के पूर्व विवाह कर लिया है वो नहीं रहेगा। दो से अधिक जीवित संतान है ये भी नहीं रहेगा, जिसमें एक का जन्म 26 जनवरी 2001 या उसके पश्चात हुआ हो। देखिए बहुत बड़ी ये न्यूज़ है यहाँ पर, जिसके दो से अधिक जीवित संतान है वो यहाँ पर बिल्कुल भी अप्लाई। अब देखिए सिलेबस के बारे में मैं बता देता हूँ आपको। ऑनलाइन परीक्षा होगी और आपका इंटरव्यू होगा, दो दो यहाँ स्टेप में आपका सिलेक्शन होगा। ऑनलाइन परीक्षा 200 मार्क्स की होगी, जिसका सिलेबस यहाँ पर पूरा दिया हुआ है। लॉ के ही क्वेश्चन आएंगे सारे, constitution of India, civil procedure, IPC से, क्रिमिनल प्रोसीजर से और बाकी के सारे चैप्टर्स से यहाँ पर आएगा। सेक्शंस दिए हुए हैं, सेक्शंस को पढ़ करके ही आप इस पेपर को दे सकते हैं। तो सिलेबस की पूरी जानकारी इस डिस्क्रिप्शन में है, आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके वहाँ से आप सारी जानकारी ले सकते हैं। बाद में जब आप रिटन टेस्ट क्वालिफाई हो जाएगा उसके बाद में आपका इंटरव्यू होगा और दोनों के ही अनुसार आपका यहाँ पर सिलेक्शन किया जाएगा। तो अगर आपको फॉर्म भरने में या फिर इससे रिलेटेड जानकारी लेने में कोई समस्या है तो वीडियो पे कमेंट करके हमें जरूर बताइए। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए।